Hello Friends, Welcome to our YouTube Channel HSE Vlogs. Today we are going to discuss about Risk Matrix. आज हम बात करेंगे Risk Matrix, Risk Index तथा Risk Rating के बारे में कि यह क्या होते हैं और इनका जरूरत कहां पर पड़ता है. सबसे पहले हम यह जान लेना चाहिए कि What is Risk? रिस्क क्या होता है? अगर हम रिस्क को Simple Language में समझेंगे तो Possibility of Loss or Injury या फिर रिस्क को इस तरह से समझेंगे Risk is Possibility of Bad Happening It means अगर कुछ नुक्सान या खराब होने की सबावना होती है तो उसे रिस्क हम बोलते हैं रिस्क का फर्मूला होता है Likelihood into Consequence या फिर Probability into Severity दोनों का एक ही मतलब होता है Likelihood या Probability यानि की Accident होने की कितनी समझावना है उसे हम Probability या Likelihood बोलते हैं आगे Consequence या Severity के बारे में बात करें तो इसका मतलब होता है कि उस दुरघटना से होने वाला नुक्सान कितना हो सकता है मतलब Severity कितना हो सकते है Severity मतलब दुरघटना से होने वाले परिणाम को Severity बोलते हैं इसक मेट्रिक से जिसमें तीन कलर दिखाए गया है जिसमें कि पहला है Red, दूसरा है Yellow और तीसरा है Green इन तीनों कलर का अलग-अलग मतलब होता है जैसे कि Red का मतलब होता है High Risk Yellow का मतलब होता है Tolerable Risk तथा Green का मतलब होता है Low Risk अगर Red कलर की बारे में बात करें तो इसका मतलब होता है High Risk जो कि Unacceptable Risk होता है जिसे हम Tolerate नहीं कर सकते है तथा इसके लिए हमें क्या Precautions लेना चाहिए उसे हम Risk Assessment में में मेंसन करते हैं यहीं अगर Yellow की बात करें तो Yellow Tolerable Risk को Represent करता है और Green Low Risk को Represent करता है आगे बात करेंगे Risk Matrix के बारे में तो था Risk Rating कैसे दिया जाता है इसके बारे में भी बात करेंगे तो सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि Risk का Formula क्या होता है मतलब Risk को हम कैसे ग्याद करेंगे तो Risk का Formula होता है Risk Equal to Severity into Probability जिसे हमें पता चलता है कि Risk High है Low है या फिर Tolerable है तो हम इस Risk Matrix को एक Example के मादे हम से समझने की कोशिश करेंगे कि Risk Rating कैसे दिया जाता है इसको समझने के लिए हम दो टीम का Example लेंगे जिसमें टीम A होगा जो की Ground Level पर सट्रिंग का काम कर रहा होगा 20 मिटर के उचाई पर सट्रिंग का काम कर रहा होगा तो इन दोनों में दोनों एक्टिविटी में Risk Different है तो इसमें जो टीम B है वे 20 मिटर के उचाई पर काम कर रहे है तो Ground Level के मुकाबले 20 मिटर वाले ज्यादा रिस्क में है अगर वे किसी कारण बस उपर से निचे गिरते हैं तो उनको ज़्यादा चोट लग सकती है सिरियस इंजूरी हो सकता है या फिर आदनी का जान भी जा सकता है इसका मतलब है कि इनका सेविरेटी रिट ज़्यादा है वही हम टीम A की बात करेंगे तो वे Ground Level पर काम कर रहे हैं तो इनको Fall from Height का खत्रा ही नहीं है मतलब वे Low Risk में है तो चलिए Team B का Risk Rating निकालते हैं तो सबसे पहले अपना फर्मूला है Risk equal to Severity into Probability तो हम देखेंगे कि Severity कितना है जो आदमी 20 मीटर की उचाई पर काम कर रहा है वो किसी कारण बस उपर से नीचे Fall करता है तो उसकी गिरने के बाद एक तो Serious Injury हो सकता है या फिर Fatal भी हो सकता है इस सिनारियों में उस Accident से होना वाला Severity ज़्यादा है तो इसका Severity Value हम 5 देंगे तता साथ ही साथ वो आदमी Safety Belt नहीं पहना है या फिर Platform सही नहीं है जिसमें Railing, Tow Board या Platform में किसी परकार की कमी है तो उस आदमी के गिरने के Chances भी ज़्यादा हो सकते है तो इसका मतलब है कि Severity भी इसका मतलब है कि Probability भी ज़्यादा है मतलब उस आदमी के गिरने के Chances भी ज़्यादा है तो हम Probability का भी Rating पांच लेंगे तो अगर इसे हम Calculate करेंगे तो Severity equal to 5 and Probability equal to 5 जिसको दोनों को आपस में गुणा करेंगे तो इसका Result 25 आएगा जो कि Risk Matrix में हमें Red Color में देखने को मिलता है इसका मतलब है कि इसका काम में Risk ज़्यादा है जिसमें हमें Immediate Action लेकर Risk को कंट्रोल करना चाहिए दूसरी टीम के बारे में बात करें तो वे टीम Ground Level पर काम कर रहे है तो वे कम Risk में है तो चलिए इसका भी Risk Rating देखते हैं अगर वे आदमे Ground Level पर काम कर रहे हैं तो Sleep Trip होकर गिरने पर जो Injury होगी या चोट लगेगा वो कम लगेगा तो इसलिए हम Severity का Value दो दे सकते हैं या फिर एक दे सकते हैं अगर जो Working Area है अगर Sleep Rating नहीं रहा तो आदमे का Sleep होने का Chances भी कम रहेगा इसलिए Probability का Value भी एक या दो दे सकते हैं और इसको कलकुलेट करके देखेंगे तो Risk equal to Severity का Value 1 है और Probability का Value भी 1 है तो Risk equal to Severity into Probability का Value 1 आएगा जो कि रिस्क मेट्रिक्स में देखने पर Green Color में दिखाई देता है इसका मतलब होता है कि वह आदमी या वरकर Low Risk में है तो इस परकार से हम Risk Rating दे सकते हैं तो दोस्तों हम आसा करते हैं कि इस वीडियो के माध्याम से आपको Risk Index तथा Risk Rating समझ में आया होगा जिसका इस्तमाल हम Risk Assessment के दोरान करते हैं तो दोस्तों नमस्कार धन्यवाद ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा Safety Profession से जुड़े अपने दोस्तों के साथ सेयर करें